गाइस प्रॉब्लम फॉर प्रैक्टिस का क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं, जिसमें हमसे प्रूफ करवा रहा है। हमसे कह रखा है कि फिगर आपके सामने है, फिगर में एक रेगुलर hexagon दे रखा है। वो कह रहा है कि ये प्रूफ करके दिखा दो कि A B A C A D A E और AF जो है वो ये 6 AO के बराबर है। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन होता है ये, एकदम आप कर सकते हैं, बस थोड़ा सा ध्यान लगाना। सॉल्व कर रहा हूँ, सॉल्यूशन। इसमें हमेशा आप लेफ्ट हैंड साइड ले लो, टेकिंग लेफ्ट हैंड साइड। आपके पास लेफ्ट हैंड साइड क्या है? आपके पास ए बी है प्लस ए सी है प्लस AD है प्लस AE है प्लस AF है, ये आपके पास लेफ्ट हैंड साइड में। इसे 6 AO के बराबर लेकर आना, AO मतलब ए से ओ, ये ठीक है। आप कोशिश ये करो कि किसी एक, किसी एक के टर्म में ले लो, जैसे कि AD है या फिर BE है या फिर ई या फिर FC है, तो किसी एक की टर्म में ले लो। तो मैं AD की टर्म में निकालने की कोशिश करूंगा, सबको AD की टर्म में निकालने की कोशिश करूंगा। तो देखो जब AD की टर्म में निकालते हैं तो क्या करेंगे, सबसे पहले आपको क्या करना ये है, इस AB को ऐसे ही रहने दो क्योंकि इसका कुछ नहीं कर सकते बेचारे का। AC को देखो, AC, AC जो है ये किसके बराबर होगा, ये होगा AD plus DC के बराबर। ध्यान लगाओ, AC जो है ये किस किस के बराबर होगा, AD plus DC, तो लगा दो AD plus DC, ठीक है। AD ये वाला ऐसे ही रहने दो, इसे मत सॉल्व करो, प्लस। अब AE का नंबर है AE, इस AE को देखो, A से E, ये वाला AE, AE, AE। अब देखो ये किसके बराबर होगा, जरा सोचो। AE ये जो है वेक्टर AE, आप AD plus DE कर दो, AD plus DE बराबर होगा AE के, AD plus DE बराबर होगा AE के, नहीं होगा क्या? बिल्कुल होगा। तो आप AE की जगह कह सकते हो AD, AD plus DE, और ये AF ऐसे ही रहने दो। क्या अभी तक समझ में आया? उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। अब देखो, देखना ये है कि AD एक आपके पास ये है, AD एक ये है और AD एक ये है, तो आपके पास होगा थ्री AD। जो बचा उसे लिख लो। आपके पास AB बचा, AB लिख लिया आपने, DC बचा, DC लिख लिया आपने, DE बचा, DE लिख लिया आपने, AF बचा, AF लिख लिया। ठीक है भाई, three AD, AD, A से D तक, ठीक है, ये होगा two times of AO, क्योंकि ये जो लाइन है जस्ट इसका मिड पॉइंट है ओ, तो मैं ये कह सकता हूँ कि AD जो है वो AO का जस्ट डबल है, तो मैंने वही लिख दिया। तो इसकी जगह तो मैंने ये लिख दिया प्लस। अब जरा देखें आगे को, सब कटते चले जाएंगे, इतना ईजी है। ए बी को ध्यान से देखो, तो इसको मैंने ए बी को फिलहाल ऐसे लिख दिया। ए बी के सामने क्या है, ए पी के जस्ट सामने है डी ई, तो डी ई जो है वो ए बी का जस्ट उल्टा, देखो ए बी का जस्ट उल्टा, ए बी इस तरफ को है, डी ई इस तरफ को है, तो इसका मतलब ए बी का जस्ट उल्टा है डी ई। लेकिन मैं डी ई की जगह, ए बी का जस्ट उल्टा है डी, डी ई की जगह मैं लिख सकता हूँ माइनस का ए बी, बिल्कुल लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ से आपको पता है कि ए बी जो है इसका जस्ट उल्टा क्या हो जाएगा, माइनस का डी ई। नहीं है क्या, पैरेलल है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन है, तो ये वाली बात ठीक है। तो आपने इसको सॉल्व कर लिया और डी को। अब डी सी को देखो, डी सी को आप ऐसे रहने दो, डी सी, डी से सी तक मतलब ये थी, और यहाँ AF, AF जो है वो डी सी के पैरेलल है लेकिन डायरेक्शन जस्ट अपोजिट है, तो माइनस AF की जगह माइनस का डी सी आप लिख दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे लिख दो AF जो है माइनस का डी सी के जस्ट इक्वल है। AF और डी सी एक दूसरे के पैरेलल हैं, इक्वल हैं, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन की वजह से उल्टे हैं। तो ए बी से ए बी कट गया, डी सी से डी सी कट गया, तो आपके पास बचे क्या, 6 AO। और यही आपको क्या करना था, प्रूफ करना था, बराबर है राइट हैंड साइड। इतना सिंपल सा क्वेश्चन है, तो कुछ टफ नहीं है इसमें, एक बार करोगे प्रैक्टिस में आ जाएगा बहुत सिंपल तरीके से। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब कर लें जल्दी से।